हलो गई इस वागत है आपका आपके यूटूब चैनल केलपस कैम में फ्रेंड्स आज हम करेंगे एक टूटोरियल जिसमें हम सिखेंगे कि आपके पर जो उपरेशन्स होता है फिनिशिंग वाल का वो कैसे काम परता है दोस्तो इससे पहले जो हमने उपरेशन्स में सीखा था वो हमने सीखा था कली samen कोरोनर के वारे की आपको और पbonist करना है तो आयोग एव इंदुम करने हूं कि आपको यूडियो पसंद आया होगा तो दोस्तो आज का जो operations होगा वो हमारा finishing wall का होगा तो दोस्तो जो हमारे पस मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो हमारे पस finishing wall का जो operations होता है same operations होता है जो हमने planar profile में हमने use गया था कि planar profile का जो काम होता है वो यह आपका finishing wall का भी काम होता है तो दोस्तों कि इसमें क्या है एक difference है कि planar profile में जो हमने operations लगाया था उसमें वह wall को तो clear करता है मतलब उसमें साथ के साथ वह floor को भी clear कर देता है अगर आपने operations अपने देखा होगा तो उसी तरह अगर हम बात करें finishing wall की कि finishing wall में क्या करता है कि हमारे पास जो wall को तो कम material तो है उसको remove करेगा में बाकि जो सारा operations होगा वो सेम होगा तो दोस्तों चलिए इसको start करते हैं मैं आपको दिखाता हूं कि यह किस तरह से काम करता है तो आपको यहां से जैसे ही माम ने यह मेरे पास material था इसमें हमने का किया है पहले ही planar mail का operations लगाया हुआ है तापको यह अगर ने create operations में आन है उसके बाद आपको यहां से okay करना है यह चीज़ करने के बाद दोस्तों वही अपके सबस्ते से पहले part boundary के बारे में आप से पूछता है specify को रोबाट अपको यहां से वही part boundary इसको provide कराना है जैसे हमने planar profiles के में करवाई थी 200 operations में करवाई थी उसी तरह यहां पर second हो से हम उनका यूज करेंगे first point second point की रहेगा third point की रहेगा और fourth point हमारे पस यहां पर इस तरह से close boundary आ जाएगी इसको यहां से okay करना है यह चीज़ करने के बाद दोस्तों आपको आपको check boundaries करने के जूतनी है trim आपको सिधा floor को define करना है कि आपको जो final floor रहेगा वो कहा ता करेग इस फ्लोर को मैं यहां से select कर लेता हूँ okay करना है यहां まले हुआ है यहां पर 치ुकवे हैं यहां पर जो मैंने दिच्ञा है रखा हुँ आपको के साथ के साथ हमारे काश यहांपर कर सकते हो तो यहां पर चार यहां से जनरेट करते हो तो देखो इस तरह से आपके पास क्या होगा सेम जैसे कि हमने अपना पास को जनरेट कर दे दो अब इसको अगर मैं आपके पास कुछ फ्लॉर बचेगा वहां पर यहां पर इसके भाद यह final cut लगाने वाला है यहाँ पर यहाँ पर आप देखो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास क्या है कुछ material जो इसने वो है उसको छोड़ दिया है अब यहाँ से इसकी speed को थोड़ से increase कर लेते हैं ताकि operation को जल्दी से बना ले तो यहाँ पर देख पा रहे हो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि इसने कहिए floor पर कुछ material को यहाँ पर यहाँ आपके tools को floor के साथ contact में नहीं लगने है दोस्तों वहाँ पर उसने कहिए कुछ material क को वहाँ पर छोड़ दिया है तो अगर आपने पहले मेरा operations देखा होगे याँ अपने अगर plane of files का operation देखा होगा जैसे कि आप यहाँ पर side में screen पर देख भी पा रहे होंगे तो उसमें क्या करता है कि last में जो हमारे पास कोई भी material नहीं छोड़ता है और इसमें आपके पा कि हम finishing wall operations अगर आपको लगाना है जिसमें आप नहीं चाहते कि आपका जो टूल है वो direct आपके floor के साथ contact में आए तो उसके लिए आप इसको operations का प्रियूज कर सकते हो तो उमीद करता हूं कि आपको यह जो वीडियो है पसंद आया होगा अगर दोस्तों वीडियो पसंद आय कि आपके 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 आपके